नमस्कार, Raaznama TV पर आपका स्वागत है। मैं प्रिया आपके साथ। भारतीय जनता पार्टी को दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल पर हमला करने का एक और मुद्दा मिल गया है। भाजपा ने दावा किया है कि शहर के सिविल लाइंस इलाके स्थित सीएम अरविंद केजरीवाल के सरकारी आवास के सौंदर्यीकरण पर लगभग 45 करोड़ रुपए खर्च किए गए हैं और इसने नैतिक आधार पर उनके इस्तीफे की मांग की है। इस पर आप नेता संजय सिंह ने कहा कि लोगों का ध्यान असल मुद्दों से भटकाने के लिए विवाद खड़ा किया गया है। उन्होंने कहा, खुद को फकीर कहने वाले प्रधानमंत्री 500 करोड़ रुपए से अपने लिए घर बनवा रहे हैं। जिस घर में वह अभी रह रहे हैं उसके जीर्णोद्धार पर 90 करोड़ रुपए खर्च किए गए हैं। भाजपा ने कहा कि मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल के आवास पर 45 करोड़ रुपए के मरम्मत कार्यों का सबसे दयनीय पहलू यह है कि इस धनराशि को तब मंजूरी दी गई जब दिल्ली कोविड-19 वैश्विक महामारी की चपेट में था। बीजेपी की प्रवक्ता संबित पात्रा ने कहा, कोरोना महामारी जब पीक पर थी और लोगों की मौत हो रही थी, तब अरविंद केजरीवाल अपने बंगले के रिनोवेशन में व्यस्त थे। इस दौरान अरविंद केजरीवाल ने अपने शीश महल के रेनोवेशन में करोड़ों रुपए खर्च किए। एक समय केजरीवाल कहते थे, एक कमरे के मकान में रहना चाहिए और पैर पसारने के लिए शराब घोटाले तक की ये कहानी मीडिया के सामने रखी जा रही है। केजरीवाल के आवास की मरम्मत पर 45 करोड़ रुपए खर्च किए जाने पर भाजपा ने उन्हें महाराजा करार दिया। संबित पात्रा ने कहा कि अरविंद केजरीवाल महाराज की कहानी को न चलाने के लिए अब मीडिया को भी प्रलोभन दिया जा रहा है। अब जब केजरीवाल से सवाल पूछा जाता है तो कहते हैं प्रधानमंत्री किस गाड़ी से चलते हैं। सेंट्रल विस्टा पर भी सवाल उठाते हैं, लेकिन सेंट्रल विस्टा देश की धरोहर है। बंगले के लिए उत्कृष्ट उत्पादों के चयन और आलीशान एवं आरामदायक जीवन की लालसा के लिए राजा महाराजा भी केजरीवाल के आगे सिर झुकाएंगे। केजरीवाल के बंगले के लिए खरीदे गए 8 पर्दों में से एक की कीमत 7,94,000 रुपये से अधिक थी, जबकि इनमें से सबसे सस्ता पर्दा 3,57,000 रुपये का था। बंगले के लिए 1 करोड़ 15 लाख रुपए से अधिक मूल्य का संगमरमर वियतनाम से लाया गया था, जबकि 4 करोड़ रुपए पूर्व निर्मित लकड़ी की दीवारों पर खर्च किए गए थे। केजरीवाल के आवास मुद्दे पर दिल्ली सरकार की ओर से कोई आधिकारिक प्रतिक्रिया नहीं आई, लेकिन सत्तारूढ़ आम आदमी पार्टी ने भाजपा पर पलटवार किया। आपके वरिष्ठ नेता राघव चड्ढा ने मीडिया से बात करते हुए कहा कि मुख्यमंत्री आवास 75-80 साल पहले 1942 में बनाया गया था। उन्होंने कहा कि दिल्ली सरकार के लोक निर्माण विभाग ने ऑडिट के बाद इसे जीर्णोद्धार की सिफारिश की थी।
पीडब्ल्यूडी से एक वरिष्ठ अधिकारी ने कहा, यह नवीनीकरण नहीं था और पुराने ढांचे के स्थान पर एक नया ढांचा बनाया गया है। वहां उनका शिविर कार्यालय भी है। खर्च लगभग 44 करोड़ रुपए है। लेकिन गौर करने वाली बात यह है कि पुराने ढांचे को नए के साथ बदला गया है।
इसी के साथ बने रहिए राजनामा टीवी के साथ। धन्यवाद।